आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार विजनौर में लोगों के लिए पहली बार खोला गया टाइगर रिजर्व पर एटक जंगल सफारी का भी किया गया शुबारम लखनौव में डीयम ने किया प्रात्मिक विद्याले का निरिक्षन बच्चों से भी किया समवाद अलिगड में कुड़ा उठाने के लिए नई पहल होगी शुरू नगर निगम मोबाईल आप के जरीए उठाएगा कुड़ा सीतापुर में आदश शमजीवी पत्रकार संग्ने सौपा ग्यापन पीडित पत्रकार को न्याय दिलाने की मांगी नमस्कार मैं उशा भारगाओ और आप देख रहे हैं प्राइम उत्तर प्रदेश तो शुरूआत करते हैं उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों के साथ खबर लखनाउ से है जहां कि सिटी मॉन्टेस्री स्कूल में आडिये सो कैंपस के तीन मेदावी चातरों को भालत सरकार के विज्ञान इवन प्रद्योग की मंतराले द्वारा 4-4 लाख रुपे की स्कॉलर्शिप से नवाजा गया और चातरों को ये स्कॉलर्शिप विज्ञान विशे में उचिस्तरी सिक्षक के लिए दी गई है जिसके अंतरगत प्रतेक शातर को 5 सालों तक 4 लाख रुपे की धनराशी प्रदान की जाएगी बता दे इनमेदावी चातरों ने पर्चम लहराते हुए पूरे देश में टॉप 1% मेरिट सूची में स्थान अर्जित किया है खबर लखनाओं की जानकी पुरम से है जहाँ पारशद शीबा चान सिद्धीकी ने अपने वार्ड के लिए सरानिय पहल की बता दे बटे डेंगू के मरीजों को देख बचाव के लिए पारशद ने बिना नगर निगम कंतिजार किये खुदी फॉगिंग मशीन खरीद कर वार्ड में एंटी लार्वा का छिड़काव कराया ताकि छेतरवाशियों को डेंगू से राहत मिल सके लखनाओ में राश्टे पोशन मिशन के अंतरगत डीम के गोद लिये गए शाजाहपूर आगनबाडी केंद्र और प्रात्मिक विद्याले का आकस्मिक निरिक्षन किया गया प्रात्मिक विद्याले और आगनबडी केंद्र पहुँचकर जिलादिकारी ने बच्चों के साथ समय बिताया साथ ही बच्चों से समवात करते हैं उनकी पढ़ाई और भविश्य में उनका क्या बनना है इसकी जानकारी बिली बतादे की प्रात्मिक विद्याले में 149 बच्चों को सिक्षा दी जाती है खबर गाजीपुर से है जहां बेसिक सिक्षा विभाग ने खेलो इंडिया के तहत इन दिनों बाल क्रियना प्रतियोगिता का आयोजन किया इस क्रम में PG कॉलेज के ग्राउंड पर सभी ब्लोकों से आए हुए छात्रों ने अपने हुनर का प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है जिसमें जन्पत की 16 ब्लोक के भिन भिन परिशदिये विद्यालियों के छात्र ने एक तरफ जहां मार्च पास्ट कर जिला अधिकारी को सलामी दी तो वही छात्रों ने सांस्कृतिक प्रोग्राम के तहत कहीं तरह के कारिकरम भी प्रस्तुत किये हैं कि प्रतिस प्रद्धा करना और उसमें जो भी परिणाम आए उसको हस्ते हस्ते स्विकार करना चाहें आपकी जीत हो या पराजय हो उसे स्पोर्समें स्पिरिट कहते हैं और ये जो चरित्र में अपने धाल लेता है वो आगे जीवन के संकरश में भी हमेशा विजई होता है तो मैं अपने बच्चों को यही इकरना चाहती हूँ कि जिस स्पिरिट से आपने जिस महनत से इस कारिक्डम की शुमारम में अपनी कला और प्रतिभा को दिखाया है वो प्रशंस दिये हैं और मैं चाहती हूँ कि हमारी जल्पत के बच्चे न सिर्फ मंडल में बलकि पूरे प्रदेश में सबसे अधिक अंद पाए सबसे आगे रहे अलिगंड में स्मार्ट सिटी मिशन के चलते लिए नगर निगम ने महली से कुड़ा उठाने के लिए स्मार्ट सिटी पहल की शुरुआत की मोहलों में अब नगर निगम मोबाईल एप के जरीए कुड़ा उठाएगा आपको बता दे की डियम और कमिशनर ने गाड़ियों को हरी जंडी दिखाई है नगर निगम की तरफ से साथ गाड़ियों को शुरू किया गया है जो मोबाईल एप के जरीए मोहले से कुड़ा उठाएगी उन्होंने बताया कि यह गाड़ियां एप के जरीए कारी करेंगी जिसके चलते समस्त घरों में इसका डाउनलोड कराया जाएगा इसको पूरा किया जाएगा पिसी तरह से दो दो तिन ती पाड़ में बढ़ाते चलिए हैं तो मुझे उम्मीद है कि शहर के लिए बहुत सुप्दा होगी और जो परेशानी पबलिक की थी पूरा नालियों में पढ़ा है इतर पढ़ा है उधर पढ़ा है नगराई साब की ख अधर में इंटिग्रेटिटेट वेस्ट मैनेजमेंट प्राजेक्ट इसको लॉंज किया गया है यह फूर बार्जट अवार्ड वार्ट हुआ था उसको विदिवत लॉंज किया जा रहा है इसमें हाउस तु हाउस पूरा कलेक्शन और ट्रास्वर स्टेशन के मातियम से में शाहबात कोतावली इलाके में करीब डेड़ महापूर्व दो लग लोगों ने एक यूवित को भगा दिया पेड़ित पिता ने सीयो को तहरीर देते हुए कारवाई की मांग की है जिसमें विवेचक के साथ आरोपी के साथ गार्ट करने पर पेड़ित आत्मदा को रखा परिशान पेड़ित ने सीयो को प्रात्ना पत्र दिया है जिस पर जांच कराकर दरोगा पर कारवाई की मांग की है सीतापूर में प्रदेश अध्यक्ष राम लखन सिधौली पहुचे और वहाँ संगठन की जिले अध्यक्ष ने सरकारी अवास में हुई धांदली को लेकर उपजिला अधिकारी को ग्यापन सौपने गए आपको बता दे कि वहाँ उपजिला अधिकारी नदारद मिले जिसके बाद संगठन ने स्टोनों को सभी समस्याओं को बताते हुए ग्यापन सौप दिया ग्यापन दिया इस बिन पर कि हमारे ग्राम असभा में आवाज दिये जाते हैं उधांदली कियाती है बड़े आदमें को आवाज दिया जते हैं गरीबों को नहीं दिया जते हैं और गाओं की समस्याओं जिसे समस्याओं नाली है घंजा है रास्ते पे है और सारी समस्याओं किसामी की है गन्ना की घर्तवली है धान का धान जो है गरीब किसानों को नहीं दिया जता है प्रदेश सचिव के निर्टत्व में पत्रकारों ने कुछ दबंगो द्वारा पेडित पत्रकार को नयाय दिलाने के लिए जनपत से मुख्य मंत्री आवास तक पद्यातरा का अगास किया वहीं पत्रकारों के जनसलाब को देखते हुए प्रशासन ने शहर कोतवाल तेज प्रकास सिंग को पत्रकारों के समू को मनाने के लिए भेजा जहां शहर कोतवाल ने सीतापूर पुलिस अधिक्षक के संग्यान में पूरा मामला डाल कर नयाय दिलाने की आस्वाशन दिया है खबर गाजीपूर से है जहां मुहमदाबाद थाने में हुए संसनी खेज दोहरे हत्याकान का पुलिस ने खुलासा किया है जिसमें कातिल बेटे को गरफतार कर पुलिस ने मीडिया के सामने पेश किया है स्पी गाजीपूर ने बताया कि आरोपी ने मकान बेचने और पैसे की लेंदेन के लिए अपनी माँ और बड़ी बेहन की गला दबा कर हत्या कर दी आरोपी को गौसपूर से गिरफतार कर पूछताच की गई तो अपना जुर्म कवरूल कर लिया बुलन शहर में डिबाई थाने में तैनात पी आडी जवान ने होम गार्ड और पी आडी में भरती कराने के नाम पर लाखों की ठगी का मौमला सामने आया है आपको पता दे कि 8 सिक्षित बेरोजगारों से 30-30 हजार की वसूली करते वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है SSP ने जाज के आदेश दे दिये है हमने बोला था उमसे पैसे लिये थे कि हम तुमारा डेड महीने में ही काम करा देंगे लेकिन आज 20 महीने होगे पी आडी में काम करा देंगे लेकिन आज तक उन्होंने ना तो हमान नॉक्री लगवाई और ना पैसे वापिज दिये हम जब उनके पास पैसे मांगने जाते हैं तो आजकल आजकल कहते हैं और हम फॉन करते हैं तो फॉन पर हमें धंकी देते हैं मेरे साथ यह हुआ है कि हम लोगों से आठ लोगों से पी-ारडी में लगवाने के लिए पैसे ले लिए और देड़ महीने में बोला था कि अब तुमारा काम करा देंगे लेकन अब दीस महीने होगे अभी तक हारा भी काम नहीं पैसे वापिस किया है एक वीडियो संग्यान में आया था जिसमें कि पी-ारडी करमचारी कुछ लोगों से नोपली लगवाने के नाम पे 30,000 रुपए ले रहा था इस वीडियो का संग्यान लेते वे अना गिवाई में सुसंगर नावावां में में नुकुमा पजिक्रिप कर लिया गया है और साथ भी वाईरल वीडियो में इस घिनोने खेल का खुलासा किया गया है इसके बाद अब एक और वीडियो वाईरल हो रहा है गाउं में च्छापे मारी करते हुए वैश्यावरत्री के दल दल में एक लड़की को पुलिस ने रिहा कराया है इसके बाद वैश्यावरत्री कराने क आरोप में तीन लोगों पर पुलिस ने मुकदमा दर्जकर उन्हें गिरफतार कर लिया है जबकि साथ आरोपी अभी भी फरार हैं थाना अत्रवली का मामला है थाना अत्रवली पुलिस वा स्रीव हरियावाँ को यह सूचना मिली थी कि ग्राम डट पुर्वा में एक महिला है स्रीमत्ती सोम वाइगाफ सीटू यह तता अन्य लोग मिल करके गाउं में बेसर्वित करवा रहे हैं इस सूचना पर पुलिस ने बच्चे उसको बनमत किया गया है पुलिस दोरा उची धराउं में अवयोग पंजित किया गया है जिसमें अनैतिक बैपार अधिमियम की धराएं हैं तीर अवयूकतों को गिरपतार करें जिल वेज रहे हैं तता अन्य जो 6 लोग है उनको सेगर गिरपतार करके जिल वेज बिजनोर में आमनगट टाइगर रिजर्व पहली बार लोगों के लिए खोल दिया गया है इस मौके पर परेटक जंगल सफारी का भी शुबारम किया गया तो वही आमनगट टाइगर रिजर्व के हरीपुर वन परिसर में जंगल सफारी का शुबारम भाजपा विदायक उनों ने इस अफसर पर परिटन पंजी करंड कक्ष कैंटीन टिकट घर का फीता काट कर शुबारम किया और जंगल सफारी जिपसी को हरी जंडी दिखा कर रावाना किया यहां पर संख्या शेरों की हरनों की हातियों की और अन्यर प्रकार के जानवरों की वो जंक सब हित intend क्यों क्यों हैं रिसोर्स जादा है और जहां वाटर रहेगा वहां प्राइमरी आनिमल रहेगा फिर अपने आप ही कानिवर्स वही पर पहुंचेंगे जहां पर हिरन वगेरा रहेगा तो इसलिए यहां पर स्पोटिंग बहुत जल्दी आती है और जादा से जादा बच्चों को देखने में स प्राइम उत्तर प्रदेश में बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहेए प्राइम टीवी नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार राजनिती से जुड़ी हर एक खबर पर होगी हमारी नज़र ना कोई शोर शराबा ना कोई एजिंडा जिम्मेदारों से करते हैं ती के सवाल जनता के मुद्दो का रखते हैं खयाल हम पक्ष और विपक्ष के बीच दिस्पक्ष खड़े हैं आप निस्पक्ष और नीडर्ता के सांथ बात करते हैं